हेलो फ्रेंड्स, आज हम aalukatta बनाने वाले हैं। आप इसे आलू काबली भी बोल सकते हैं। तो चलिए aalukatta को बनाते हैं। इसके कुछ इंग्रेडिएंट है जो आपके सामने हैं। मैंने कुछ चना बॉयल कर लिए हैं, कुछ कच्चे हैं, मतलब इसको फुलाए हुए चना है। ये बॉयल आलू है और ये मैंने छोटे छोटे दो प्याज लिए हुए हैं। ये धनिया पत्ती है और ये दो मिर्च और ये इमली का जूस मैंने निकाल लिया है, इसको भिगो के रखा हुआ था और इसको निचोड़ के मैंने निकाल लिया है। तो चलिए कटिंग की तरफ बढ़ते हैं। तो हम आलू को काटते हैं। आलू का दो तरीका है काटने का, एक मैं इस आलू में बताऊंगी और एक और काटूंगी तो उसमें बताऊंगी। आप इसे ना ही ज़्यादा मोटा काटें और ना ही ज़्यादा पतला काटें।
ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਲੁੱਟਿਆ, ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ।
तो चलिए इस आलू को हम दूसरे तरीके से काट कर बताते हैं।
I wanna see you wine like Rihanna, get all up on the bum diggy diggy bum bum. She burn it up like the summer. She turn
इस आलू को भी आप मीडियम साइज में काटें, ना मोटा और ना ही पतला।
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like ten. Yeah.
इन कटी हुई आलूओं को हम बाउल में डालेंगे। और बाकी के इंग्रेडिएंट को काटने की तरफ बढ़ते हैं।
ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਲੁੱਟਿਆ, ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ।
Lamborghini चलाई जाने ओ।
I wanna see you wine like Rihanna, get all up on the bum diggy diggy bum bum. She burn it up like the summer. She turn me on.
तेरा मुखड़ा चंद टुकड़ा तेरी अनक तेरे शू क्या बात क्या बात है तेरा काजल करदा है पागल हिप्नोटाइज करे जग क्या बात क्या बात है तेरे
तो इसमें हम सबसे पहले प्याज डालेंगे, फिर हरी मिर्च, ये बॉयल चना, ये भिगोए हुए चने,
يا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة يا ليلي.
ब्लैक सॉल्ट आप अपने स्वाद के मुताबिक डाल सकते हैं। नॉर्मल सॉल्ट। फिर इसमें हम जीरे का पाउडर डालेंगे। इससे जो aalukatta का स्वाद है वो बढ़ जाता है। थोड़े चिली फ्लेक्स। फिर हम इसमें डालेंगे ये इमली का रस। आप इमली के रस को गाढ़ा या पतला कर सकते हैं।
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than You're not my lover, more like a brother.
इसको मिला लेंगे।
I know you since we were like ten. Yeah.
अगर आपको इमली कम लगे तो और ऐड कर सकते हैं, या मसाले में कमी लगे तो और ऐड कर सकते हैं आप। अच्छे से मिक्स कर लें ताकि पूरा मिल जाए आपस में। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं, मैं फ़िलहाल नहीं डाली हूँ। आपको अगर चाट मसाला पसंद है तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका स्वाद बढ़ जाता है। आप एक बार अपने घर में ज़रूर बनाएं और बना कर देखें, आपको ज़रूर ये पसंद आएगी। आप इस aalukatta को ज़रूर से ज़रूर बनाएं और एक बार खा कर देखें, आपको बहुत बेहद ही पसंद आएगा।
I wanna see you wine like Rihanna, get all up on her, come diggy diggy bum bum. She burn it up like the summer, she turn me on with a.
तो लीजिए, रेडी है ये आपका aalukatta। आप इसको घर पर बनाएं और खाएं और बताएं कि कैसा बना है। कमेंट सेक्शन पे लिख कर कि ये आपको कैसा लगा।